NEET 24 रिजल्ट के बाद सबसे ज्यादा जो डिमांड बढ़ा है वो BAMS का बढ़ा हुआ है। बहुत सारे बच्चों का कमेंट भी आ रहा था कि सर BAMS के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवा दीजिए कि सर सेफ स्कोर कितना होगा तो हमें एडमिशन मिल जाएगा, सैलरी और स्कोप आगे इसका क्या है, कौन कौन से हमारे पास गवर्नमेंट जॉब्स की अपॉर्चुनिटी है, गवर्नमेंट कॉलेजेस और फीस स्ट्रक्चर क्या होगा कॉलेजेस का, और बहुत सारी फ्रॉड एक्टिविटीज भी होती है BAMS एडमिशन के अंदर। इन सभी की जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। इस वीडियो को आप लोग एंड तक आराम से देख लेना, इसके बाद तुमको BAMS के ऊपर कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले हम बात करेंगे रोड मैप। एक जब कोई बच्चा BAMS परस्यू करता है तो उसको जिंदगी का पूरा रोड मैप क्या, बिकॉज अगर किसी ने अगर एक यूजी कोर्स कर लिया, BAMS एक डिग्री कोर्स है, अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, उसके बाद उसके लाइफ में आगे वो क्या-क्या कर सकता है, उन सभी चीजों का पहले एकदम एक रोड मैप अपन समझ लेते हैं जी। सबसे पहले क्या होता है कि आप लोग अभी ट्वेल्थ पीसीबी के साथ 50% अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो 50% रिक्वायर्ड है या तो 45%। फिर क्या होगा, नीट क्वालिफाई होना मैंडेटरी है। अब देखो जनरल वाले बच्चों के लिए एज पर दी रिवाइज जो आपका रिजल्ट आया था 162 मार्क्स होना बहुत ही जरूरी है, और कैटेगरी वाले बच्चों के लिए 127 मार्क्स। मतलब अगर आपके इतने नंबर है तो आप काउंसलिंग में बैठ सकते हो। जरूरी नहीं है कि आपको गवर्नमेंट सीट मिलेगा, लेकिन अगर आपका इतना नंबर है तो प्राइवेट BAMS जो नया कॉलेजेस खुला है उसमें आपको एडमिशन बड़े आराम से मिल जाता है। फिर यार आपका BAMS में एडमिशन हो जाएगा योर स्टेट काउंसलिंग या आपका double A triple C okay central counselling के द्वारा जी। तो BAMS का कोर्स कितने साल का है, तो 4.4 ईयर का कोर्स होता है और 1 ईयर का कंपलसरी आपका इंटर्नशिप होता है, मतलब साढ़े पांच साल का आपका होता है, सेम एज दी एमबीबीएस। आप लोग क्या पढ़ते हो इसके अंदर, देखो मॉडर्न आप मेडिसिन साथ साथ में जो भी आपका आयुर्वेदा मेडिसिन है, आयुर्वेदिक मेडिसिन सिस्टम आपको वो भी पढ़ना होता है। जो हम लोग फर्स्ट ईयर एमबीबीएस में एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री पढ़ते हैं, सब कुछ सेम पढ़ना होता है। इवन साथ साथ में तो आपको मॉडर्न फार्माक के साथ आयुर्वेदिक फार्माकोलॉजी भी पढ़ना होता है, बिकॉज जो भी BAMS करते हैं वो आगे सर्जरी करते हैं ना, तो सर्जरी तो मॉडर्न जमाने के तरीके से होगा, तो मॉडर्न मेडिसिन का नॉलेज होना बहुत जरूरी है। तो modern pharmacology as well as Ayurvedic pharmacology दोनों का ज्ञान होता है, मतलब आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है। और एक पॉइंट क्या है ना, इसमें संस्कृत का आपको आना बहुत जरूरी है, बिकॉज श्लोकास आपको पढ़ने पड़ेंगे, ग्रंथ आपको पढ़ने पड़ेंगे, जो भी आयुर्वेदिक मास्टर्स ने पहले लिखा हुआ था जी, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। आप एनाट, फिजियो, बायोकेमिस्ट्री जो भी आप लोग एमबीबीएस में पढ़ते हो वो सारी सब्जेक्ट, और बाद में आपको आयुर्वेदिक सब्जेक्ट भी पढ़ना होता है जो कि संस्कृत लैंग्वेज में भी आपकी होती है, तो उसका भी आपको ध्यान रखना है जी, ठीक है। अब देखो अभी क्या हुआ है ना, फ्रॉम 2021 बैच नेक्स्ट एग्जाम लगा दिया गया है कि आपको नेक्स्ट एग्जाम पास ही करना पड़ेगा। जब आप नेक्स्ट एग्जाम पास कर लेंगे तभी आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा और आप लोग जाके प्रैक्टिस कर लें करेंगे।
तो ये फ्रॉम 2021 के बैचेस से इसको अप्लाई किया गया बच्चों, ठीक है, इस बात का ध्यान रखेंगे जी। अब आफ्टर BAMS आप कर क्या सकते हो जी, पहले उसके बारे में समझ लेते हैं। आफ्टर BAMS आप ये कर सकते हो कि आप एमएससी कर लो पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में, जिसमें भी, जैसे कि एनाटॉमी हो गया या फिजियोलॉजी हो गया, ठीक है, आप ये कर सकते हो और टीचिंग फील्ड में आप एंटर कर सकते हो, या आप एमबीए कर सकते हो। इसके लिए आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना है जी। लेकिन आपको अगर हायर स्टडीज करना है, अगर आपको एमडी करना है या आपको अगर एमएस करना है, तो आपको यहाँ पे जैसे नीट पीजी का एग्जाम होता है ना एमबीबीएस के बाद, उसी तरीके से आपको यहाँ पे ओके पीजी के लिए एआईए पीजीईटी का एग्जाम देना होता है जी। ओके, इसके बाद या तो पीजी डिप्लोमा कर लीजिए, तो जो मेजोरिटी जो जनता करती है वो एमडी या एमएस में जाती है जी, एमएस शल्य तंत्र, ठीक है। अब एमडी में आप लोग इसके बाद आप लोग एमडी के अंदर भी स्पेशलाइजेशन कर सकते हो, मतलब आप डीएम कर सकते हो और फिर पीएचडी भी आप कर सकते हो जी। ओके, अगर आप एमएस करते तो करोगे तो इसके अंदर भी आप लोग स्पेशलाइजेशन कर सकते हो और पीएचडी कर सकते हो जी। आप लोगों को एमएस में फायदा क्या होता है ना कि आपको यहाँ पे सर्जरी और साथ साथ में आपको ओपीडी दोनों आप लोग यहाँ पे कर सकते हो जी। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे जी। ओके, सर्जरी और ओपीडी आप लोग दोनों देख सकते हो जी। इसके साथ साथ आप आयुर्वेदिक रिसर्च ऑफिसर या आप आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर्स के भी पोस्ट को संभाल सकते हो, जैसे सीएमओस कैसे होते हैं वैसे आपके पास एएमओस भी होते हैं जी। तो ये कंप्लीट रोड मैप है आपके पास BAMS वालों के लिए जी। अब हम बात करेंगे फीसेस के बारे में। अब देखो, मैंने यहाँ पे फिक्स्ड फीस नहीं रखा है, जो मार्केट में चल रहा है ऑल ओवर इंडिया में, जो ऑन एन एवरेज जो फीस का डिटेल यहाँ पे निकाला गया है जी। अगर आप देखेंगे तो आपका गवर्नमेंट कॉलेज में जो एनुअल फीस है वो बीस हजार से एक लाख तक वेरी कर सकता है जी। देखना पड़ेगा अब जो फीस होता है वो वेरी करता है लोकेशन पे। अगर ज्यादा गांव में होगा तो वहां पे फीस कम होती है, अगर वो आपके शहरों में होगा तो फीस आपकी ज्यादा होती है जी, ठीक है जी। अच्छा, फिर आपको एडिशनल एक्सपेंसेस भी लगते हैं, जैसे कि आपका हॉस्टल फीस हो गया, एग्जामिनेशन फीस आपको अलग से हर बार ही देना होता है, वो यूनिवर्सिटी का फीस होता है, और आपके जो मिसलेनियस खर्चे होते हैं वो सब चीज, ठीक है। लेकिन अगर वही बात करेंगे ना हम प्राइवेट कॉलेजेस के बारे में, तो इनकी फीस ही शुरू होती है एक लाख से। ओके, जो अभी आपके कॉलेज बहुत गांव खेड़ो इलाकों में, तो वहां पे एक लाख से तीन लाख और कभी कभी तो ये आपका पांच लाख तक फीस भी जाता है जी, फाइव लाख तक भी फीस जाता है प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में जी, ठीक है। और ऊपर से एडिशनल एक्सपेंसेस आपका अलग से होता है जी, ठीक है। लेकिन एक बात आपको इसमें नोट करके ध्यान रखना है, ठीक है। अगर कोई आपको एजेंट ये बोलता है कि कोई बात नहीं, अगर तुमने नीट क्वालिफाइड नहीं किया है, मैं तुम्हारा BAMS में एडमिशन करा दूंगा, पांच लाख लगेगा एडमिशन, अभी तो तुम्हारा वो करवा लेंगे, लेकिन यूनिवर्सिटी तुमको एफिलिएशन नहीं देगी, ओके, तुमको परमिट नहीं करेगी एग्जामिनेशन के लिए। आप एडमिशन ले लोगे, आप कॉलेजेस करोगे, लेकिन एग्जाम के समय आप लोग डिसक्वालीफाई हो जाओगे, यूनिवर्सिटी आपको एक्सेप्ट ही नहीं करेगी, क्योंकि आप नीट क्वालिफाइड नहीं थे उस समय। इस बारी जैसे यूपी के बहुत सारे कॉलेजेस हो गए, महाराष्ट्र के बहुत सारे कॉलेजेस में ये एक्टिविटी देखने को मिलता है। ये एजेंट्स क्या करवाते हैं, बच्चों से पाँच सात लाख रुपए ले लेंगे, एडमिशन करवा देंगे एकदम लास्ट लास्ट में, बच्चों को लगता है कि यार ठीक है चलो एडमिशन हो गया, और जब एग्जाम की बारी आती है तो वापस से पूरा वेरिफिकेशन चलता है कि बच्चे का नीट पे मार्क्स कितना था, तो यूनिवर्सिटी डिस्क्वालीफाई कर देती है ऐसे बच्चे को।
तो अब एग्जाम नहीं दोगे तो आपका कोर्स कैसे कंप्लीट होगा? फिर कॉलेज वाले आपको क्या बोलेंगे, काम करो आपका इतना पैसा है हम रख लेंगे और आपका ये इतना आप रिटर्न करके आप एग्जिट कर लो कोर्स को, आपको यूनिवर्सिटी ने डिस्क्वालीफाई कर दिया, वो अपने ऊपर कभी नहीं लेंगे कॉलेजेस वाले। तो ये फ्रॉड एक्टिविटी से आपको बचना है। अगर आप क्वालिफाइड नहीं हो, अगर कोई तुमको झांसे में लेकर आ रहा है कि हम तुम्हारा एडमिशन कराएंगे, same for the foreign MBBS, नहीं, इम्पॉसिबल है। बाद में आपको एनएमसी वहां से रिजेक्ट करेगी, यहाँ से आपको यूनिवर्सिटी रिजेक्ट करेगी जी। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं, नहीं करना है। नंबर कम आए, नीट की फिर से आप तैयारी कीजिए, बड़े फ्रॉड एक्टिविटी में फंसोगे पैसा जाएगा आपका। आगे बढ़ो जी, गवर्नमेंट जॉब की अपॉर्चुनिटीज क्या क्या है यार। अगर तुम देखोगे तो जॉब रोल्स में आप आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर एएमओ जैसे मैंने बताया वो बन सकते हो, लेक्चरर बन सकते हो आपके आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेजेस में, रिसर्च ऑफिसर, ड्रग इंस्पेक्टर और बहुत सारी आपके पास फील्ड इसमें होती है। यूपीएससी का आप एग्जाम भी दे सकते हो, मैं अभी इसके बारे में बताऊंगा जी, ठीक है। जैसे कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन भी एग्जाम कंडक्ट कराती है, यूपीएससी भी एग्जाम कंडक्ट कराती है, जिससे कि आपको गवर्नमेंट जॉब भी मिल सकता है। बहुत सारे बच्चे बीएमएस के बाद यूपीएससी की तैयारी करके वो आपका आईएएस आईपीएस के रोल्स में भी चले जाते हैं जी, ठीक है। सैलरी स्ट्रक्चर की अगर हम बात करेंगे तो इसमें बहुत सारी सैलरी वेरिएबल होती है, फिक्स सैलरी हम लोग यहाँ पे डिफाइन नहीं करेंगे जी। तो गवर्नमेंट अगर आप जॉब ऑफर करेंगे तो आपको अच्छा खासा सैलरी यहाँ पे मिल जाता है। और साथ साथ में फायदा क्या है कि पेंशन बहुत जगह पर मिलता है, हेल्थ केयर, हाउसिंग अलाउंसेस, ये सब भी आपको जॉब सिक्योरिटी भी रहता है। ये फायदा है कि जॉब सिक्योरिटी आपको देखने को मिलता है। फिर प्रमोशन और ग्रोथ भी आपको देखने को मिलता है। अगर आप स्पेशलाइज पोजीशन में हो तो आपका प्रमोशन यहाँ पे फ्रीक्वेंटली होता है। अब सैलरी और स्कोप के ऊपर बहुत आराम से मैं डिस्कस करूंगा, बहुत रिसर्च के बाद निकाला हूं, तो जो भी बच्चा बीएमएस करके निकल चुका है, कर रहा है, वो इन्हीं रेंज में घूम रहे हैं सब लोग, ठीक है। देखो स्टार्टिंग सैलरी जो भी फ्रेश बीएमएस ग्रेजुएट होता है उनकी बीस हजार से लेकर पचास हजार पर मंथ की सैलरी होती है, depending upon the employment and location. देखो इंपॉर्टेंट फैक्टर है, लोकेशन बहुत मैटर करता है। ओके, लोकेशन पर आपका सैलरी डिसाइड होता है जी। लेकिन जैसे अगर आप एक्सपीरियंस गेन कर लेंगे तो आपका सैलरी जो है वो पचास हजार से एक लाख के बीच में आपका सैलरी हो जाता है जी। फायदा क्या क्या आप लोग का, स्कोप क्या क्या है बेटा, बेटा जी, तो क्लिनिकल आप प्रैक्टिस कर सकते हो, आप गवर्नमेंट जॉब्स में जा सकते हो, रिसर्च और डेवलपमेंट में, एकेडमिक टीचिंग में आप जा सकते हो, या आप एमबीए करके हेल्थ केयर मैनेजमेंट सिस्टम में भी आप लोग जा सकते हो जी, ठीक है। अब अगर गवर्नमेंट कॉलेजेस चाहिए, बिकॉज नीट 24 रिजल्ट के बाद इसका बूम बहुत बढ़ गया है, आपका सेफ स्कोर 550 प्लस मार्क्स, अगर नीट 24 में ये मार्क्स है तो तुमको आराम से सरकारी मेडिकल कॉलेजेस मिल जाएंगे। काउंसलिंग बॉडी हमारे पास दो है बेटा जी, एक है double A triple C dot G O V dot in और दूसरा तुम्हारा state C E T counselling body, जिससे कि तुम्हारे स्टेट में होगा। अगर तुम्हारे नंबर समझो कि पाँच सौ बीस, पाँच सौ तीस है, मैं तुमको ये बोलूंगा कि स्टेट सीईटी काउंसलिंग के द्वारा जाना जी। ओके, अगर डबल ए ट्रिपल सी से जाओगे तो तुमको ऑल ओवर इंडिया में किसी भी आयुर्वेदिक कॉलेज में मिलेगा। ओके, तो तुम मूव मत करो, स्टेट काउंसलिंग में बैठो और अपने स्टेट के कॉलेजेस को ले लो, जिससे कि तुम्हारे पास लोकेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा और लैंग्वेज का प्रॉब्लम नहीं होगा, लैंग्वेज बैरियर नहीं आएंगे और ठीक से तुम, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बीएमएस करते करते नीट की प्रिपरेशन भी करते हैं, तो स्टेट सीईटी काउंसलिंग से आप लोग चले जाइएगा जी, ठीक है। ये सारी है जी। अगर हम बात करेंगे टॉप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस के बारे में, देखो हर साल इसकी रैंकिंग बदलती है, लेकिन अभी के समय आर एफ पोदार जो है मुंबई का one of the top Ayurvedic medical colleges है। और भी बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस स्टेट वाइज आपके डिफर करते हैं, but for now R A Podar is one of the best medical colleges. इसका कट ऑफ भी अच्छा फोर एटी, फाइव एटी प्लस जाता है, ओके, सिक्स हंड्रेड भी कभी कभी चले जाता है जी, ठीक है। तो ये आप लोगों को अगर जाना तो आप आर ए पोदार को पहले प्रेफरेंस में रख सकते हो जी, ठीक है। ये बात हो गई जी। अब अगर आपको साथ साथ में अगर नीट की तैयारी भी करना है तो आप लोग जरूर से नीट की तैयारी भी कर सकते हैं by enrolling in the Unacademy plus ji. Unacademy plus में हमारी टीम आपको कंप्लीट फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ा रही है, जो कि स्पेशली पार्शियल ड्रॉप के लिए डिजाइन किया गया है। Do use the code biology life और आप लोग Unacademy प्लस को ज्वाइन कर सकते हैं जी, ठीक है। इसके साथ साथ आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, आप लोग यहाँ पे कॉलेज प्रिडिक्टर को भी यूज कर सकते हैं। कुछ नहीं करना है आपको, इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है, अपना डिटेल जैसे डालोगे तो हमारी एआई सिस्टम के द्वारा आपको कौन सा कॉलेज आपके नंबर पे मिल सकता है उन सभी के बारे में आपको डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा जी। Unacademy प्रो क्या है सर? बहुत सारे बच्चे ऑनलाइन पढ़ते हैं बट टेस्ट offline देना है, डाउट्स offline पूछना है, रिवीजन offline करना है, तो आप लोग Unacademy प्रो में एनरोल कर सकते हो जी, ठीक है। पढ़ोगे आप ऑनलाइन, लेकिन एग्जाम्स और डाउट्स और मल्टीपल रिवीजन अगर आपको करना है तो आप लोग Unacademy के जितने भी सेंटर्स है ऑल ओवर इंडिया में, आप लोग वहां पे जाके कर सकते हो जी। आई होप कि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हम ऐसे B H M S, B D S के ऊपर डिटेल वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करवा देंगे। मिलते हैं अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।